क्या आप भी घर और kitchen के कामों से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं? तो आज के बाद से आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं लाई हूँ बहुत ही Amazing kitchen के tips and tricks जो आपके डे टू डे लाइफ को बहुत ज़्यादा आसान बनाएगा। So hello everyone, welcome back to Rani kitchen zone. Friends, कैसे हैं आप लोग? देखिए, जो सबसे पहली टिप हमारी है ना, इस तरीके के सॉक्स को लेकर के है कि आपके साथ या हर किसी के साथ ये प्रॉब्लम ज़रूर कभी ना कभी क्रिएट होती ही है कि जब इसको वॉश किया जाता है या फिर इसको सूखने के लिए रखा जाता है तो ये कहीं ना कहीं इसके पेयर गुम हो जाते हैं और फिर एक पेयर किसी काम का नहीं रह जाता। तो इसको फोल्ड करने का ये तरीका ज़रूर फॉलो करिएगा। इस तरीके से फोल्ड किया हुआ सॉक्स दोनों एक साथ रहते हैं और बिल्कुल मिसप्लेस भी ये नहीं होते हैं। इस तरीके के जो पेपर क्लिप होते हैं उसको तो हर कोई जानता होगा और इसको यूज़ भी करता होगा। तो ये बच्चों के स्टडी में कैसे हेल्प कर सकता है? देखिए, कई बार ऐसा हो जाता है कि जब आपको सर्कल ड्रॉ करनी होती है तो बहुत प्रॉब्लम होती है। अगर आप किसी ऑब्जेक्ट के बगैर इसको ड्रॉ करते हैं तो अच्छी तरीके से ड्रॉ नहीं हो पाता। तो आप यहाँ पे ना इस पेपर क्लिप का यूज़ करके बहुत ही बेहतरीन सा एक सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे भी मैं आपको पेपर क्लिप का ही एक यूज बताऊंगी। तो यहाँ पे देखिए, कई बार आपके बच्चों की शिकायत होती होगी कि उनकी पेंसिल गुम हो गई या फिर इरेजर शार्पनर गुम हो जाता है। तो आप अपने बच्चों को इस तरीके का जो पेपर क्लिप होता है वो ज़रूर लगा करके दिखाइए, क्योंकि जो ज़िप होती है ना, आपने देखा होगा कि दो ज़िप होती है। तो अगर आप इसको इसके अंदर लगा करके रखेंगे तो ये बहुत अच्छी तरीके से इस ज़िप को लॉक कर देता है और जिसकी वजह से कोई भी बच्चा या फिर कोई भी बच्चों के बैग को ईज़िली ओपन नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से आपके बच्चों की जो चीज़ें होंगी वो बिल्कुल भी मिसप्लेस नहीं होंगी। तो यहाँ पे तो मैं बैग की बात कर रही हूँ, अगर आप कहीं ट्रैवल में जाते हैं तो ये पेपर क्लिप आप अपने पर्स में भी लगा सकते हैं। अब देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो इस तरीके की जो आर्टिफिशियल ज्वेलरी होती है ना, वो हर किसी को पसंद होती है, बट प्रॉब्लम एक आती है कि कई लोगों को इसको पहनने से एलर्जी हो जाती है, बहुत ज़्यादा इचिंग या फिर स्किन रैशेज़ हो जाते हैं। तो इसके लिए देखिए, अगर आपको इमरजेंसी में पहनना ही पड़ रहा है तो आप इसको टेलकम पाउडर से अच्छी तरीके से कोट कर लीजिए और इसके बाद आप इसको वेयर करिए। इससे होगा क्या कि जब आप आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहनेंगे तो आर्टिफिशियल ज्वेलरी आपके स्किन के कांटेक्ट में डायरेक्ट नहीं आएगी, क्योंकि इसके ऊपर एक कोट पाउडर का लगा हुआ है, तो इसलिए आपको इन्फेक्शन बिल्कुल नहीं होगा। अब देखिए, गर्मी के टाइम में एक प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा कॉमन है कि अगर आप मॉर्निंग में भी रोटी बना करके रख देते हैं तो वो शाम तक अगर बिल्कुल बंद रहता है डब्बा, तो रोटी ख़राब हो जाती है। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि जब कभी भी आप हॉट केस में रोटी रखें तो उसमें एक स्पून या तो एक फॉर्क ज़रूर लगा करके रखें। इससे इसके अंदर हवा जाती रहेगी और जो भी आपने रखा है पूड़ी, पराठा या फिर रोटी, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और कोशिश यही करा करें कि आप फ्रेश बना करके खाया करें। अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप इस वाली टिप को ज़रूर फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि इसके 110 परसेंट पॉजिटिव रिजल्ट्स हैं और मैं तो हमेशा इस तरीके से रखती हूँ जिससे रोटियाँ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए, जब आप न्यू बर्तन खरीद करके ले आते हैं तो उस पर ना इस तरीके का स्टिकर लगा होता है। अब देखिए, स्टिकर को निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप इसे नेल से निकालना चाहते हैं तो ये नेल से बिल्कुल भी नहीं निकलता। अगर आप चाकू छुरी से इसको निकालना चाहते हैं, अगर आपने गलती से भी कोशिश कर ली तो इसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा स्क्रैचेस आ जाते हैं जो कि बिल्कुल अच्छे नहीं लगते और न्यू बर्तन पे स्क्रैच तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो देखिए, इसको निकालने के लिए सिंपल सा अगर आपके पास हेयर ड्रायर है तो उससे थोड़ा थोड़ा बस इस पर आँच लगा दीजिए। आप देखेंगे कि जितने भी स्टिकर हैं वो बहुत ही ज़्यादा इजी तरीके से निकल जाएंगे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए, हम सब के घर में बेडशीट फट जाती है और जो पिलो कवर होता है वो रह जाता है। तो इस तरीके से इकट्ठा होते होते मेरे पास तो बहुत सारा है, तो बस आज मैं उसी का यूज़ बताऊंगी। अगर आपके पास भी है तो इस टिप को ज़रूर फॉलो करके देखिएगा। तो देखिए, सबसे पहले तो इसको अच्छी तरीके से फैला देना है और फैलाने के बाद देखिए जो टॉप वाला पार्ट होता है ना, तो मर्ज़ी आपकी है, जिधर से पिल्लो को इंसर्ट किया जाता है उधर भी आप कट कर सकते हैं और इसके बॉटम में भी कट कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने तो इसके टॉप में ही कट किया है। चलिए देख लेते हैं कि इसमें किस चीज़ को हम ऑर्गेनाइज़ करेंगे। तो देखिए, इसमें हम अपनी महंगी महंगी जितनी भी साड़ियाँ हैं उसको ऑर्गेनाइज़ करके रखेंगे, क्योंकि आपने भी देखा होगा कि अगर आप साड़ियों को इसी तरीके से हैंगर में डाल करके अपने वार्डरोब में लगाते हैं तो कहीं ना कहीं से उसमें मिट्टी और धूल वगैरह एक्युमुलेट होता रहता है, जिसकी वजह से आपकी महंगी महंगी साड़ियाँ बहुत ही बुरी हो जाती हैं, बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती हैं। क्योंकि महंगी साड़ियों में सीक्वेंस होता है, ज़री वर्क होता है, तो ये सब ना इसको बहुत ज़्यादा सेफ रखती है। तो अपने जो पिलो के गिलाफ हैं या फिर पिलो कवर हैं उनको अच्छी तरीके से संभाल के रखें और अपनी महंगी महंगी साड़ियों में यूज़ करें। अब यहाँ पे देखिए, अगर आपके बच्चे स्कूल जाते हैं, पति ऑफिस जाते हैं, तो सबको लंच बॉक्स देना पड़ता है। तो आपने देखा होगा कि अभी इस तरीके की जो लंच बॉक्स है ना, काफ़ी ट्रेंडिंग में है। इसमें जो गैस्केट लगा होता है ना, इसको आप हमेशा निकाल करके वॉश किया करें, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा food पार्टिकल्स फंसते हैं और अगर आप इसको निकाल करके साफ़ नहीं करते हैं तो वो सड़ते हैं और इसको अनहाइजीनिक बनाते हैं।
तो जब कभी भी इसको वॉश करिए, आप इसको अच्छी तरीके से निकाल करके और खूब झाग बना करके अच्छे से इसको साफ़ करें। साथ के साथ जो ऑफिस देने वाली टिफ़िन होती है उसका इस तरीके का कवर होता है। तो आपने देखा होगा कि जब कुछ भी आप उसमें देते हैं ना तो थोड़ी बहुत अगर चीज़ें लीक होती हैं तो इसके ना इस वाले कॉर्नर में आकर के गिरती हैं और बहुत गंदी स्मेल आती है। अगर आपने इसको ध्यान नहीं दिया होगा तो ज़रूर ध्यान दीजिएगा। तो मैं क्या करती हूँ कि अच्छी तरीके से इसको उल्टा करके और इसे भी वॉश करती हूँ। वॉश करने के बाद देखिए मैं इसको धूप में ज़रूर रखती हूँ एक से डेढ़ घंटे तक और ये बिल्कुल अच्छी तरीके से स्मेल फ्री और जर्म फ्री हो जाते हैं। देखिए ये गैस्केट कितना ज़्यादा वाइट दिखने लगा है, तो ये टिप ज़रूर फॉलो करके देखिएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए इस तरीके के जो बॉटल होते हैं ना बच्चों के, आप कंटिन्यूसली उसमें पानी देते हैं तो कुछ टाइम के बाद ये इस तरीके से दिखने लगते हैं। इसके अंदर जो ज़िद्दी मैल होती है वो जमा होने लगती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसको साफ़ करने का बहुत ही सिंपल सा तरीका है कि आप बेकिंग सोडा एक चम्मच डाल दीजिएगा इसके अंदर और फिर आप ना जो आरओ का पानी होता है उसे खूब अच्छी तरीके से उबाल करके और फिर इसके अंदर डालिएगा। डालने के बाद देखिए अगर आपके पास कोई टूल है तो उससे भी साफ़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ देखिए मैंने ये घर पे ही टूल बनाया था, जो फोम होता है ना उसको कट करके इसके अंदर डाल करके रबड़ लगा दिया है। अब इससे भी बहुत अच्छी तरीके से क्लीनिंग हो जाती है। आप इसकी हेल्प से ना इसके नेक वगैरह को भी बहुत अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। मेहनत भी नहीं लगती है, काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है। तो ये जो टूल है ना आप ज़रूर बना लीजिएगा। अगर आप बोलेंगे तो मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर इसे बना करके दिखाऊंगी। अब देखिए मैं इसका जो पानी है वो निकाल दे रही हूँ, कितना ज़्यादा ये गंदा हो गया है। हालांकि मैं फ्रिक्वेंटली अपने बच्चों की टिफ़िन और बॉटल को साफ़ करती हूँ तो ये बहुत ज़्यादा गंदा तो नहीं है, बट हाँ अगर आपके पास इस तरीके की बॉटल है बहुत ज़्यादा गंदी है तो आप इस तरीके से साफ़ कर सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो यहाँ पे देखिए जो आ, मिक्सी होती है उसका इस्तेमाल हर घर में रेगुलर बेसिस पे होता है। अब देखिए हम काम करते हैं, सुबह में बहुत जल्दबाजी होती है तो काम करने के बाद हम जल्दी से इसको उठा करके रख देते हैं, लेकिन आप इसको हफ्ते में एक बार इसकी डीप क्लीनिंग ज़रूर करें। इसके लिए आपको कुछ भी यूज़ नहीं करना, सिंपल सा जो भी आपके घर में टेलकम पाउडर है, अगर आपके पास एक्सपायरी टेलकम पाउडर है तो भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इस पे लगाने के बाद पुराने ब्रश से खूब अच्छे तरीके से इसको धीरे धीरे रगड़िए और इसके बाद किसी पुराने कपड़े से आप इसको साफ़ कर सकते हैं। इससे जो भी आपकी मिक्सी है ना, जितने भी इस पे तेल या फिर कुछ भी गंदगी है एकदम साफ़ हो जाता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो यहाँ पे देखिए मैंने सिंपल सा एक बोल में पानी लिया है, उसमें एक चम्मच विनेगर डाल दिया और एक चम्मच सोडा डाल दिया।
दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद इस तरीके के स्प्रे बॉटल में इसको भर दीजिए। अब इसका यूज़ आप पोछा लगाने में कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आप बकेट में पानी रेडी कर रहे हैं तो भी ये दोनों चीज़ें डाल करके अच्छी तरीके से अपने घर और kitchen को साफ़ कर सकते हैं। देखिए, अभी गर्मी का टाइम है तो बहुत ज़्यादा मक्खी मच्छर आ जाते हैं और चींटियाँ भी आ जाती हैं। तो जो हमने विनेगर डाला है और बेकिंग सोडा डाला है ना, ये दोनों चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से वर्क करती हैं। इसकी भीनी भीनी खुशबू से ना आपके घर में मक्खी मच्छर और चींटियाँ बिल्कुल भी नहीं आएंगी। एक बार ज़रूर आप इसको ट्राई करके देखिएगा। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करिएगा। कौन सी टिप आपको सबसे यूज़फुल लगी ये भी ज़रूर बताइएगा। यहाँ तक बने रहने के लिए और वीडियो को फुल वॉच करने के लिए लॉट्स ऑफ थैंक्स। तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ मैं कल एक और नई और बहुत ही बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा। Bye bye and take care.